Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, आज की इस वीडियो से जो है उत्तर प्रदेश लेखपाल के लिए जो अपकमिंग वैकेंसी है, जो कि नोटिफिकेशन आपको अक्टूबर में देखने को मिलेगा 10 से 15 के बीच में, तो उसी के लिए हम लोग यहाँ पर जो है वो क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। और यह yukti publication की बुक से, ठीक है। एक तो बुक जो है मार्केट में अवेलेबल है, नई वाली आपको परचेज़ करना है, ठीक है। ग्राम समाज एवं विकास से रिलेटेड जो आपका एक नया एडिशन आया है। वैसे मार्केट में बहुत सारी जो है 2018 की घूम रहे हैं मार्केट में, लेकिन आपको जो सेकंड एडिशन इसका 2021 यानी जो अपडेटेड आया है वही आपको परचेज करना है। बाकी अगर PDF की बात की जाए तो PDF इसका जैसे जैसे हम कंप्लीट करते चलेंगे, PDF Telegram channel पर आपको अपलोड करते चलेंगे, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि क्या क्या है विषय सूची में पढ़ना होगा आपको, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी पेपर भी इसमें दे रखे हैं, प्रैक्टिस शीट भी है, 300 लगभग 350 के आसपास जो है यहाँ पर ये MCQ भी मिल जाएंगे। तो दोस्तों आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं पहला चैप्टर, ग्रामीण क्षेत्र से संबंधित महत्वपूर्ण विभाग। तो पहला चैप्टर है दोस्तों ग्रामीण से संबंधित महत्वपूर्ण विभाग। तो आइए यहाँ पर हम लोग टू द पॉइंट कवर करते हैं नोट को। ग्रामीण क्षेत्रों के विकास के लिए राज्य सरकार तथा केंद्र सरकार द्वारा अनेक कल्याणकारी योजनाओं का निर्माण किया जाता है। इन योजनाओं का जो कार्यान्वयन है वह ग्रामीण क्षेत्रों से संबंधित महत्वपूर्ण विभागों से संबंधित अधिकारियों व कर्मचारियों के माध्यम से किया जाता है, जिसका विवरण आप निम्न प्रकार देख सकते हैं। जैसे कि अब सेंट्रल गवर्नमेंट हो या स्टेट गवर्नमेंट, ग्रामीण क्षेत्रों के विकास के लिए बहुत सारी कार्यक्रम और योजनाएं जो है वो चलाते हैं और उनका जो कार्यान्वयन किया जाता है। आप देखेंगे कि तो ब्लॉक स्तर पर जो BDO होते हैं, खंड विकास अधिकारी, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, ठीक है। मेनली जो आप जानते हैं कि ग्राम जो प्रधान होते हैं, उसके बाद जो गांव के जो सेक्रेटरी, जिनको सेक्रेटरी अर्थात आप कहते हैं कि ग्राम विकास अधिकारी BDO, तो जब कोई भी फंड आता है गांव के विकास के लिए तो उसमें जो मेनली होता है ज़मीनी स्तर से जुड़ा वह ग्राम विकास अधिकारी होता है। उसी के माध्यम से फंड का एलोकेशन किया जाता है और फंड का भी निकासी भी की जाती है डेवलपमेंट के लिए गांव के, ठीक है। तो आइए यहाँ पर देखते हैं।
पहला पॉइंट दे रखा है कि जो अधिकारी शामिल होते हैं ब्लॉक स्तर पर आप देखेंगे तो ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर यानी खंड विकास अधिकारी, इनका जो सिलेक्शन होता है वह पीसीएस के थ्रू होता है। विकास खंड का मुख्य कार्यपालन अधिकारी कौन होता है? तो खंड विकास अधिकारी होता है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा चयनित खंड विकास अधिकारी का प्रशिक्षण कहाँ पर होता है? तो ग्रामीण विकास संस्थान में इनका प्रशिक्षण होता है। जैसे कि आप जानते हैं कि जैसे जैसे आईएएस का जो सिलेक्शन होने के बाद लोग मसूरी जाते हैं लबासना में, उसी तरह जो बीडीओ का सिलेक्शन अगर हो जाते हैं पीसीएस के थ्रू तो इनका जो प्रशिक्षण होता है वह जो है ग्रामीण विकास संस्थान में किया जाता है। एक विकास खंड के गांव के विकास की जिम्मेदारी किस पर निर्भर करती है? तो खंड विकास अधिकारी पर। तो मेनली जो जिम्मेदार होते हैं गांव के विकास के लिए वह कौन होते हैं? तो बीडीओ ही जिम्मेदारी इनके ऊपर होती है मेनली, ठीक है। अगला पॉइंट है आपका खंड विकास अधिकारी के कार्य क्या-क्या होते हैं, जो बीडीओ होते हैं, ठीक है। यहाँ पर बीडीओ की बात की जा रही, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर ना कि विलेज डेवलपमेंट जो ग्राम विकास अधिकारी होते हैं, ठीक है। तो ब्लॉक है, खंड विकास अधिकारी की कार्य जो है वो इस प्रकार है। खंड विकास अधिकारी सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं के क्रियान्वयन की समीक्षा करता है, ठीक है। वह उच्च अधिकारियों के निर्देशों के अनुसार कार्य करता है। अब जैसे कि जो आपके चीफ डेवलपमेंट ऑफिसर होते हैं, ठीक है, सीडीओ डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर, ठीक है, जो सीडीओ होते हैं उनके अंडर में आप देखेंगे तो ये खंड विकास अधिकारी भी आते हैं, ठीक है, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर। वह अपने विकास खंड में कार्य प्रसार अधिकारियों की सहायता से पंचायत समिति द्वारा निर्धारित निर्णयों का कार्यान्वयन करता है। वह विभिन्न एकीकृत योजनाएं तैयार करता है तथा उनका क्रियान्वयन करता है। वह इन योजनाओं का हिसाब किताब तथा लेखा तैयार करता है। खंड विकास अधिकारी ग्रामीण जनता के लिए सरकार के रूप में भूमिका निभाते हैं तथा ग्रामीणों के प्रत्यक्ष नियंत्रण में रहते हैं। वो अपने विकास खंड की समस्त कार्यों, प्रगति आदि की समय-समय पर अपने अधिकारियों को जो है वो अवगत कराता है। खंड विकास अधिकारी खंड के विकास से संबंधित प्रशासनिक स्टाफ की कार्यकुशलता में वृद्धि के लिए अनेक कदम उठाता है, ठीक है। अब जैसे कि उसके अंडर में जो भी अधिकारी होते हैं उनकी एक्टिविटी पर जो है नज़र रखता है। अगर उसमें कुछ दिक्कतें हैं तो उनमें क्या है, कुछ आवश्यक ज़रूरी कदम है, अधिकारी अच्छे काम नहीं कर रहे हैं तो उनके लिए कुछ अपना आवश्यक कदम बीडीओ जो है वो उठा सकते हैं। अगला प्रश्न है कि वह जन शिकायतें सुनता है तथा उनके निराकरण की उचित योजना बनाता है।
एक विकास खंड के गांव का विकास खंड विकास अधिकारी पर निर्भर करता है। तो आप जान सकते हैं, इस तरह आप एग्ज़ाम में अगर आता है तो इतना आप समझदारी से इतना तो बिल्कुल कर ले जाएंगे ऊपर ऊपर। चलिए अगला प्रश्न, अगला जो पॉइंट है दोस्तों वो है आपका लेखपाल। ठीक है, लेखपाल से रिलेटेड क्या क्या कार्य हैं, क्या क्या इनकी दायित्व हैं, यहाँ पर हम लोग देखते हैं जिस चीज़ की आप तैयारी कर रहे हैं। लेखपाल, तो लेखपाल कौन होता है? लेखपाल गांव स्तर पर जो है वो सरकारी कर्मचारी होता है। लेखपाल गांव स्तर पर सरकार का प्रतिनिधि होता है। वर्ष 1906 ईस्वी तक इसके कार्यों का भुगतान गांव द्वारा स्वयं किया जाता था। कब तक? वर्ष 1906 ईस्वी तक इसके जो कार्यों का भुगतान होता था, यानी इसकी सैलरी जो होती थी, पेमेंट, ये जो है गांव के द्वारा स्वयं किया जाता था। लेकिन अब इसको सरकार द्वारा वेतन दिया जाता है, जिसलिए तैयारी कर रहे हैं कि वेतन मिलेगा, ठीक है, सरकारी नौकरी हो जाएगी। तो इसके अधिकार में एक या दो गांव होते हैं, यानी जो लेखपाल होता है ज़रूरी नहीं कि उसके अंडर में एक ही गांव है, एक से अधिक गांव भी हो सकते हैं। ठीक है, आप जानते होंगे, अब जैसे कुछ लोग गांव से अगर रिलेट करते हैं तो उनको मालूम होगा कि उनके यहाँ के जो लेखपाल हैं वो एक ही ग्राम पंचायत से रिलेट न होकर के एक से अधिक जो है उनके गांव उनके अंडर में होते हैं। ठीक है, चलिए लेखपाल के कर्तव्य क्या क्या होते हैं? तो लेखपाल के कर्तव्य निम्नलिखित हैं। लेखपाल के पास उसकी अधिकार क्षेत्र के गांव गांव के खेती संबंधी सभी कागजात रहते हैं, जिन्हें भू अभिलेख कहते हैं। तो लैंड रिकॉर्ड क्या होता है? तो गांव के संबंधित जो भी कागजात जैसे कि जो ग्रामीण वाले क्षेत्र से संबंधित है वो थोड़ा बहुत जानते होंगे कि जो लेखपाल हैं अगर कुछ खसरा खतौनी इस अगर निकलवाना होता है लोगों को तो लेखपाल के द्वारा ही, लेखपाल के माध्यम से निकलवाया जाता है। आजकल तो ऑनलाइन है, अप्लाई कर देते हैं, लेकिन उसकी जो मेनली जो आपको स्विचेबल करते हैं वो लेखपाल के द्वारा ही किया जाता है। उनके पास एक, जब लेखपाल आप बनेंगे तो आपको एक मोबाइल मिलेगा, उसमें जो आप का एप्लीकेशन होता है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट का, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट का, वो मिल जाएगा। ये सारी चीज़ें आप देखने को मिलेंगी। तो वही चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है कि उनकी अधिकार क्षेत्र के गांव-गांव के खेती संबंधी कागजात रहते हैं, जिन्हें भू अभिलेख या लैंड रिकॉर्ड कहते हैं। यदि कोई किसान अपनी ज़मीन के संदर्भ में कोई जानकारी चाहता है तो लेखपाल सरकारी शुल्क लेकर उसको जानकारी उपलब्ध कराता है। लेखपाल अपने कागजात में खेत का नाम, लगान, उसका मालिक, उसका नंबर आदि जो है वो नोट करता है। गाटा संख्या वगैरह आप जानते। चलिए अभी सब देखेंगे आगे।
अगला पॉइंट है कि वह खेतों में होने वाले परिवर्तन के अनुसार कागजों में परिवर्तन करता है। ठीक है, अनावृष्टि, सूखा, अकाल, बाढ़ आदि का जानकारी से अपने उच्चाधिकारियों को अवगत कराता है और इसके आधार पर ही सरकार मुआवजे का निर्धारण करती है। अब जैसे कि सूखा काल या काल में जब आ, कुछ अमाउंट लोगों को सरकार निर्धारित करती है कि जो सूखा क्षेत्र हैं उनको जो है सरकार कुछ अमाउंट देगी जिस साल में निर्धारित मान लो हुआ है, तो वहाँ पर जो किसको मिलना चाहिए किसको नहीं मिलना चाहिए उसका जो निर्धारण है ना, वो जो है वहाँ के जो लेखपाल होते हैं ज़मीनी स्तर से जुड़े, उन्हीं के जो है अनुसार जो है वो मुआवजे का निर्धारण किया जाता है। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट है लेखपाल के पास प्रत्येक गांव का नक्शा होता है। ठीक है, जब लेखपाल बन जाएंगे तो आपको एक नक्शा मिलेगा। इस नक्शे में गांव के खेत, रास्ते, सड़कें, नदी, तालाब, बाजार, मकान आदि जो है वो अंकित होते हैं। इस नक्शे में खेत का क्षेत्रफल दिया होता है, उसी में उसका नंबर भी लिखा रहता है। खेत के नंबर की मदद से खेत को पहचानने में आसानी रहती है। अब नक्शा हुआ होता है, नक्शा में कुछ गाटा संख्या दी होती है। ठीक है, अगर कोई आपको जा कहीं जा रहे हैं निरीक्षण करके तो आप देखेंगे कि आपको अगर देखना है कि ये गाटा संख्या कौन सा है, ठीक है, किस रीजन में पड़ रहा है, तो वहाँ गाटा संख्या से ही आप जो है मैप में पता कर सकते हैं। अब जैसे इंडिया का ही मैप है, उत्तर प्रदेश कहाँ है अपना, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप जानते हैं। इसी तरह नक्शे में वहाँ पर रहेगा, गाटा संख्या दी रहेगी ज़मीन की, ठीक है, तो वहाँ से पता कर देंगे कि क्या हिसाब किताब है उस ज़मीन के बारे में। चलिए अगला पॉइंट है आपका, इस नक्शे में खेत का क्षेत्रफल दिया रहता है, उसी में उसका नंबर, सारी ये सब चीज़ें देखिए। लेखपाल का कर्तव्य है कि वह प्रत्येक वर्ष खेतों की माप नाप करे तथा कमी बेसी को नक्शे में अंकित करे। समझ रहे हैं इस पॉइंट को आप? लेखपाल का कर्तव्य है कि वह प्रत्येक वर्ष खेतों की नाप करे तथा कमी बेसी को नक्शे पर अंकित करे। किसान के स्वामित्व की समस्त कृषि भूमि का विवरण एक रजिस्टर में एक ही स्थान पर खाते के रूप में लिखा जाता है, इसे जमाबंदी कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम में पूछा जा चुका है, जमाबंदी। ठीक है, हमने जो ग्राम विकास का प्रीवियस ईयर का पेपर 2015 वाला देखा था, वहाँ पर इस क्वेश्चन को पूछा गया था कि व्हाट इज जमाबंदी। ठीक है, तो किसान के स्वामित्व की समस्त कृषि भूमि का जो विवरण एक रजिस्टर में एक ही स्थान पर खाते के रूप में जो लिखा जाता है उसे क्या कहते हैं, जमाबंदी। ठीक है, तो यह पॉइंट एग्जाम में पूछा जा चुका है 2015।
इसकी दो प्रतियां तैयार की जाती हैं, जिसकी एक प्रति जो है वो तहसील कार्यालय में होती है और दूसरी जो प्रति है वह लेखपाल के पास रहती है। ठीक है, तो एक तो लेखपाल के पास रहेगी, दूसरी जो तहसील का कार्यालय है उसमें जो है प्रति रहती है। ठीक है, कॉपी। प्रत्येक चार वर्ष में जमाबंदी का नवीनीकरण किया जाता है। तो आप समझ रहे हैं आपके लिए जो इम्पोर्टेंट तथ्य जो निकल के आ रहा है वो कहाँ से स्टार्ट है, जमाबंदी। ठीक है, जमाबंदी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका पॉइंट है। आगा पॉइंट है कि अगला आपकी कि प्रत्येक चार वर्ष में जमाबंदी का नवीनीकरण किया जाता है और इन चार वर्षों में किन्हीं कारणों से किसान की स्वामित्व की भूमि में कोई परिवर्तन हुआ है तो उसे लेखपाल द्वारा जमाबंदी रजिस्टर में लिख लिया जाता है। ठीक है, चलो अगला पॉइंट है कि आजकल जमाबंदी का जो कार्य है आप समझ रहे हैं कंप्यूटर से भी किया जाने लगा है। इससे कम समय में ही किसान अपनी भूमि संबंधी आंकड़ों की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी बुक है, इसमें टू द पॉइंट दिया है अपने काम की चीज़ें। ठीक है, बाकी अरिहंत भी मैंने देखा है तो अरिहंत में बहुत सारा डिटेलिंग में दिया है, लेकिन जो आपने प्रीवियस ईयर के पेपर देखे आपकी काम की चीज़ें क्या हो सकती हैं उसके लिए जो युक्ति है टू द पॉइंट नोट दिया है। बाकी अरिहंत की जो है लास्ट टाइम में जो है उसके जो एमसीक्यू दिए हैं उसको करा दिया जाएगा। ठीक है, अगला पॉइंट है आपका कि जब कृषि भूमि का आवासीय या व्यावसायिक प्रयोग होता है तो उस भूमि का रूपांतरण कराना आवश्यक होता है। ठीक है, अब जैसे कोई एग्रीकल्चर या कृषि भूमि का जो है अगर वहाँ पर आवास या व्यावसायिक से संबंधित, जैसे कि कोई आपका खेत है, अगर वहाँ पर आप घर बना रहे हैं, अपना आवास बना रहे हैं, तो क्या है कि उस भूमि का जो रूपांतरण है वो कराना आपको आवश्यक है। वह एग्रीकल्चर जो है भूमि रही नहीं रहेगी, आपकी कृषि भूमि नहीं रहेगी, वो आपको आवासीय भूमि जैसे, ठीक है, अगर मान लो किसी का खेत है, अगर वहाँ पर जो है ज़मीन जो है वो बेची जाती है तो वो एग्रीकल्चर में आएगी, लेकिन अगर वहाँ पर घर बना लिया है और घर बनाने के बाद अगर आपको आप कोई ज़मीन बेच रहे हैं, पूरा घर बेच रहे हैं आप, तो एग्रीकल्चर यानी कृषि भूमि नहीं मानी जाएगी उसको जो है एक तरह से आप देखेंगे तो वर्ग फुट में आपकी जो है आ, जो एग्रीकल्चर भूमि है आपकी खेती वाली, जिस पे घर बना लिया है और ज़मीन को बेच रहे हैं, घर सहित पूरा बेच दे रहे हैं, तो वो आवासीय भूमि में आएगी। ठीक है, वो कृषि भूमि नहीं रहेगी, उसकी अलग तरह की रजिस्ट्री होगी। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो वही यहाँ पर बताया जा रहा है कि अगर कोई कृषि भूमि या आवासीय व्यावसायिक प्रयोग होता है तो उसका रूपांतरण कराना आवश्यक होता है। कृषि भूमि के गैर कृषि भूमि में बदलाव को भूमि रूपांतरण कहते हैं। अगर एग्जाम में पूछा जाता है कि भूमि रूपांतरण क्या है, तो कृषि भूमि के गैर कृषि भूमि में बदलाव को क्या कहा जाता है, भूमि रूपांतरण। भूमि रूपांतरण संबंधी रिपोर्ट जो है वह लेखपाल अपने उच्च अधिकारियों को प्रेषित करता है।
ठीक है, चलिए अगला हायरार्की हम देखेंगे कि लेखपाल, लेखपाल के ऊपर कौन होते हैं, उनके ऊपर कौन होते हैं, इस तरह आप देखेंगे हायरार्की। चलिए अगले पॉइंट में आपको देखने को सब मिलेगा। लेखपाल तहसील से आदेश का कागज प्राप्त होने पर अभिलेखों की प्राप्तियां प्रमाणित करेगा, डाक तहसील को भेजेगा। तो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट होगा आपको ज़रूर मेंशन किया जाएगा ज़रूर, ठीक है। तो टू द पॉइंट नोट को कवर करते चलिए साथ में। लेखपाल भूमापक नक्शों का निरीक्षण तथा संशोधन, खेत का निरीक्षण, फसलों का निरीक्षण, अभिलेख लगान या भू राजस्व की स्थिति का प्रतिवेदन अधिकारी के आदेशानुसार करेगा। अगला पॉइंट है कि गांव के नक्शे में प्रत्येक खेत के लिए एक क्रमांक अंकित होता है। गांव के नक्शे में जो गांव का नक्शा होता है लेखपाल के पास, उसमें जो खेत होते हैं वो कैसे पता चलेगा किसका कौन सा खेत है, तो उसमें एक जो है नंबर या क्रमांक जो है वो अंकित होता है और इस क्रमांक को खसरे के नाम से जाना जाता है। ठीक है, किस नाम से? खसरा। खस कौन से खसरा नंबर है? खसरा नंबर के अंदर भी एक गाटा संख्या होती, ठीक है। तो लेखपाल प्रत्येक वर्ष बोई गई फसलों की जानकारी को इस खसरा में दर्ज करता है और इसी आधार पर सरकार प्रत्येक फसल के अंतर्गत बोए गए क्षेत्र का पता जो है वो लगाती है। ये आप देखते होंगे, ये आपको देखने को मिल रहा है बुकों में, लेकिन जनरली आप देखेंगे तो गांव में क्या है कि लेखपाल कोई काम पड़ता है तभी वो जाते हैं कुछ लोगों के, बाकी वो अपना अपने हिसाब से चढ़ा देते हैं। यहाँ धान बोया गया इस बारी सीजन के हिसाब से। अब जैसे कि इस समय ठंडी आने वाली है तो गांव में आप देखे होंगे शायद धान बुआई है, ठीक है, धान की बुआई हुई है, तो इस हिसाब से लेखपाल को पता है, वो अपना कर देते हैं। कौन इतना निरीक्षण करता है, आप देखते होंगे प्रैक्टिकली। चलिए, अपने हलके के ग्रामों के लिए खतौनी मौजावार वृत्त तैयार करता है। अगला तथ्य है आपका, अन्य कुछ तथ्य दिए हैं कि लेखपाल का उल्लेख, अब यहाँ के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट तथ्य है कि लेखपाल का उल्लेख किस अधिनियम की धारा में है। मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम 1901, तो उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम कब का है? 1901 का है। और इसकी धारा कौन सी है? धारा 23 में लेखपाल का जो है उल्लेख किया गया है। उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम 1901 की धारा 23 में। लेखपाल अपने हलके में कार्य करता, हल्का मतलब जो उनका एरिया है अपना, ठीक है, एक गांव या एक से अधिक गांव उनके अंदर में होते हैं ग्राम पंचायत। तो लेखपाल अपने हलके में कार्य करता है और उसका जो ट्रांसफ़र है वो किसके द्वारा किया जाता है, तो वहाँ के जो परगना अधिकारी या सहायक कलेक्टर होते हैं उनके द्वारा जो है वो किया जाता है। जनरली आप जानते हैं एसडीएम ही ट्रांसफर करते। चलिए, लेखपाल के कार्यों का विवरण किसमें वर्णित है? तो लेखपाल के कार्यों का जो विवरण है वह लैंड रिकॉर्ड्स मैनुअल में जो है वो वर्णित किया गया है। ये सारे पॉइंट आपके लिए इम्पॉर्टेंट है दोस्तों, एग्जाम की पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। उत्तर प्रदेश में लेखपाल सेवा नियमावली कब बनी है? तो वर्ष 2006 में। कब? 2006 में। उत्तर प्रदेश लेखपाल सेवा नियमावली 2006 में लेखपाल का पद राजस्व परिषद के अधीन समूह ग का पद बताया गया है। इस नियमावली में लेखपाल की भर्ती और चयन प्रक्रिया व प्रशिक्षण का उल्लेख है। किसमें? उत्तर प्रदेश लेखपाल सेवा नियमावली 2006 में। अगला पॉइंट है आपका, लेखपाल अपने हलके के गांव अथवा गांव का जो है वो प्रत्येक वर्ष खेत पर आकर निरीक्षण करता है और इस निरीक्षण को क्या कहते हैं? पड़ताल कहते हैं, ठीक है। तो अगर एग्जाम में पूछा जाता है कि पड़ताल क्या है तो वहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा कि जो लेखपाल होते हैं अपने गांव अथवा गांव का जो है प्रत्येक वर्ष खेत पर आकर निरीक्षण करते हैं, उसी को क्या कहा जाता है? पड़ताल। लेखपाल एक वर्ष में तीन बार पड़ताल करता है। तो ये भी इम्पोर्टेंट तथ्य है कि लेखपाल कितनी बार पड़ताल करता है, तो तीन बार पड़ताल करता है। पहली पड़ताल जो होती है वो खरीफ पड़ताल, जिसमें खरीफ फसल की बुआई होती है। दूसरी पड़ताल जो है रबी फसल, ठीक है, और तीसरी जो होती है वह जायद की। तो आप यहाँ से आप कॉमन सेंस लगा ले जाएंगे कि कितनी तरह की पड़ताल हो सकती है, तो खरीफ, रबी और जायद, ठीक है। खसरा क्या होता है दोस्तों? तो खसरा जो है एक कानूनी दस्तावेज होता है जिसमें किसी गांव की ज़मीन के टुकड़े और उस पर उगाई जा रही फसलों का विवरण लिखा होता है, खसरा। लेखपाल द्वारा खसरे में कृषि आंकड़े और खतौनी के लिए आवश्यक तथ्यों का उल्लेख किया जाता है। खसरे में कुल कितने खाने होते हैं, ये भी इम्पोर्टेंट तथ्य है लेखपाल एग्जाम के लिए। तो कितने खाने होते हैं? 22 खाने होते हैं। खतौनी में कुल कितने खाने होते हैं? तो खसरे में आपने देखा कि 22 खाने होते हैं, वहीं पर अगर खतौनी में पूछा जाता है कितने कॉलम होते हैं तो 13 कॉलम होते हैं। पटवारी शब्द का सबसे पहले प्रारंभ जो है वो किसने किया था? तो पटवारी शब्द का प्रारंभ किसकी काल में रहा? तो शेरशाह सूरी ने जो है इसका प्रारंभ किया था पटवारी शब्द का। किसने? शेरशाह सूरी ने। किसके समय में पटवारी का नाम बदलकर लेखपाल कर दिया गया था? तो चौधरी चरण सिंह की सरकार के समय पटवारी का नाम बदलकर लेखपाल कर दिया गया था। किसके समय पर? चौधरी चरण सिंह जब भारत के प्रधानमंत्री रहे।
अगला पॉइंट है आपका कि उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम की धारा तैंतीस में वर्णित वार्षिक रजिस्टर को किस नाम से जाना जाता है? तो खतौनी। तो याद रखना है कि खतौनी जो है वो किस धारा में है? तैंतीस में है। अच्छा, तेईस में क्या रहा? धारा तेईस में लेखपाल शब्द रहा, ठीक है। ये सब चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी, ठीक है। आपने देखा धारा तैंतीस में देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम कब का? उन्नीस सौ एक का रहा। इसमें धारा तैंतीस में आप देख रहे हैं खतौनी, और अभी जो धारा तेईस में पढ़ के आए वो लेखपाल का उल्लेख किया गया था, ठीक है। चलो अगला पॉइंट है आपका कि भाई दाखिला खारिज क्या होता है? जनरल गांव में लोग बोलते हैं खारिज दाखिल, ठीक है। तो दाखिला खारिज क्या है? म्यूटेशन की प्रक्रिया कब होती है? तो जब कभी भूमि के कब्जे में परिवर्तन होता है, इसके अंतर्गत खतौनी में जोतदार के नाम का परिवर्तन किया जाता है, ठीक है। तो जो एग्रीकल्चर भूमि है, कृषि भूमि जो है, आप कह सकते हैं कि कब्जे में अगर मान लो कोई ज़मीन है किसी के एग्रीकल्चर, वो अपना खेती किसी दूसरे को बेच के ना रहा, किसी दूसरे के नाम अगर वो ट्रांसफ़र कर रहा है, तो वो जो है उसमें मान लो यहाँ पर राम है, यहाँ पर श्याम है, तो राम के नाम जो पहले ज़मीन थी अब श्याम को बेच दिया, तो श्याम के नाम जो है वो हो जाएगी ज़मीन। तो वो जो परिवर्तन नाम में किया जा रहा है वही क्या है आपका दाखिला खारिज होता है। कृषि वर्ष कब से कब तक चलता है? तो कृषि वर्ष जो है वो एक जुलाई से प्रारंभ होकर तीस जून तक चलता है। तो ये भी इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, तो काफ़ी अच्छा पॉइंट इसमें दे रखे हैं, ठीक है। कृषि वर्ष को फसली वर्ष भी कहा जाता है, ठीक है। टाइम क्या है इसका? एक जुलाई से प्रारंभ होता है और तीस जून तक चलता है, ठीक है, एक साल पूरा। खसरा एवं खतौनी को सम्मिलित रूप से क्या कहते हैं? खसरा एवं खतौनी को सम्मिलित रूप से क्या कहते हैं? तो इसको जो कहा जाता है वो है अधिकार अभिलेख। भूलेख निरीक्षक कौन होता है? तो कानून गो या राजस्व निरीक्षक जो है वो भूलेख निरीक्षक होते हैं। भूलेख निरीक्षक का काम लेखपाल की खसरे और खतौनी की जांच करना होता है। अगला पॉइंट है कि तहसील स्तर पर राजस्व प्रशासनिक अधिकारी कौन होता है? तो तहसीलदार होते हैं, ठीक है। अब तहसीलदार का प्रमोशन हो जाता है तो लोग बन जाते हैं एसडीएम। तहसीलदार से नीचे जो होते हैं एनटी नायब तहसीलदार होते हैं, ठीक है। तो चलिए ये सारी चीज़ें हायरार्की में देखेंगे आगे। अमीन कौन होता है? तो अमीन जो होते हैं वह भू राजस्व की वसूली करने वाले जो होते हैं वो अमीन होते हैं। तो अमीन की भी वैकेंसी अगर आएगी कभी तो आपको देखने को मिलेगा। तहसील दिवस का आयोजन कब होता है? तो तहसील दिवस का आयोजन प्रत्येक माह के प्रथम व तृतीय मंगलवार को होता है। तहसील दिवस पर अब जैसे कि मेनली जो अधिकारी हैं, एसडीएम हैं, उनके जितने लेखपाल वगैरह सब जो है हर महीने की जो प्रथम और आपका तीसरा मंगल होता है वो आपको तहसील में ज़रूर मिलते हैं। और जो तहसील दिवस का आयोजन होता है वह प्रत्येक तहसील में प्रातः दस बजे से किया जाता है, जिसमें जनता की शिकायतों को सुना जाता है तथा उनके निराकरण के लिए संबंधित विभागों को आदेश दिया जाता है। तहसील दिवस पर जिले के बड़े अधिकारी एक जगह पर उपस्थित रहते हैं। जैसे जिस दिन तहसील दिवस होता है, आप जानते जनरली जो है हर मंगलवार दूसरे तीसरे नहीं, लेकिन आप देखेंगे कि एक जो है मंगलवार को डीएम भी कभी-कभी जो है आपको उपस्थित मिलते हैं। तो वहाँ पर जो जनता दरबार लगता है, जनता जो है जाती है कि शिकायत करने, आज तहसील दिवस है, चलो जो है चलते हैं, कुछ अपना शिकायत करते हैं जो उनका अपना कुछ प्रॉब्लम रहती है। चलिए अगला पॉइंट है आपका चकबंदी से संबंधित। उत्तर प्रदेश में चकबंदी योजना का प्रारंभ कब हुआ है? तो याद रखना है वर्ष उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में मुजफ्फरनगर जिले की कैराना तहसील व सुल्तानपुर जिले की मुसाफिरखाना तहसील से हुआ था। मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य है, याद रखना है कब, वर्ष उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में मुजफ्फरनगर जिले की कैराना तहसील व सुल्तानपुर जिले की जो मुसाफिरखाना तहसील से जो है हुआ था। इसमें सफलता मिलने के बाद चकबंदी योजना को वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन से संपूर्ण प्रदेश में लागू किया गया। चकबंदी योजना के संचालन हेतु चकबंदी आयुक्त के अधीन चकबंदी विभाग का गठन किया गया। चकबंदी विभाग राजस्व विभाग के अंतर्गत आता है। तो याद रखना है कि जो चकबंदी विभाग किस विभाग के अंतर्गत आता है, राजस्व विभाग के अंतर्गत। तो दोस्तों इंपॉर्टेंट तथ्य है, ठीक है। जनपद स्तर पर चकबंदी प्रक्रिया की सुचारू रूप से संचालन हेतु जिला उपसंचालक चकबंदी, उपसंचालक चकबंदी, सहायक संचालक चकबंदी, बंदोबस्त अधिकारी चकबंदी, सहायक बंदोबस्त अधिकारी चकबंदी, फिर चकबंदी अधिकारी, फिर सहायक चकबंदी अधिकारी, फिर उसके नीचे आप देखेंगे कानून गो चकबंदी, फिर लेखपाल चकबंदी की नियुक्ति कार्य के सापेक्ष किए जाने का प्रावधान किया गया है। तो आप देख रहे हैं ये सारे अधिकारी हैं। अब बात करते हैं चकबंदी लेखपाल की। जब किसी क्षेत्र में चकबंदी की प्रक्रिया चलती है, जनरली आप देखेंगे तो हर दस साल में जो है वो चकबंदी का प्रावधान है। जब किसी क्षेत्र में चकबंदी की प्रक्रिया चलती है तब चकबंदी लेखपाल का काम सबसे महत्वपूर्ण होता है। अब जो वैकेंसी आने वाली है आपकी, ये चकबंदी लेखपाल की नहीं है, ये जो है राजस्व लेखपाल की है। चकबंदी के माध्यम से ही गांव के लिए आबादी भूमि निकाली जाती है।
इसके माध्यम से किसानों की छोटे छोटे चकों में बटी हुई भूमि को एक जगह पर इकट्ठा किया जाता है, जिससे किसानों को कृषि कार्य करने में सुविधा और उन्हें जो है गहनता से कृषि जो कार्य कर सकें। ठीक है, अब जैसे कि मान लो बहुत सारे लोगों की ज़मीन जो है वो अलग थलग है, ठीक है, चकबंदी हुई थी मान लो, या किसी ने जो है अब किसी ये पूरा एरिया है गांव का मान लो, समझ लो थोड़ा, ठीक है। अब मान लो यहाँ पर किसी ने ज़मीन खरीद ली, किसी दूसरे की खेती ले ली, ठीक है। अब यहाँ है एक तो इधर कोने में है, दूसरी इधर कोने में है, ठीक है। अब मान लो चकबंदी हो रही तो चकबंदी में क्या होता है कि जो गांव के जो बटी हुई ज़मीन होती है छोटे छोटे चकों में, ठीक है, मान लो किसी का पाँच बिस्सा इधर है, दो बिस्सा इधर है, तो चकबंदी जब की जाती है तो ये ज़मीनों को जो है इकट्ठा कर दिया जाता है, ठीक है। चकबंदी में आप देखें कुछ मालियत भी होती है, ये सब चीज़ें हम जो है आगे देखेंगे, इतना बस समझिए आप लोग, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट है आपका, चकबंदी जो विभाग है वह क्या कार्य करता है? तो किसानों की बिखरी जोतों को इकट्ठा करता है। मेन पॉइंट है आपका, चकबंदी विभाग क्या कार्य करता है? किसानों की बिखरी जोतों को क्या है, इकट्ठा करता है। चकबंदी विभाग का प्रमुख कौन होता है? तो चकबंदी आयुक्त होता है। जिला स्तर पर सर्वोच्च चकबंदी अधिकारी कौन होता है? तो जिला उपसंचालक चकबंदी। चकबंदी लेखपाल चकबंदी आयुक्त के अधीन होते हैं। चकबंदी लेखपाल किसके अधीन होते हैं? तो जिला स्तर का जो प्रमुख होता है चकबंदी विभाग का, यानी चकबंदी आयुक्त के अधीन होती हैं। जबकि जो राजस्व लेखपाल होते हैं, जिसकी आप तैयारी कर रहे हैं, तो ये जो है राजस्व लेखपाल जो है वो जिला अधिकारी के अधीन आते हैं, ठीक है। तो याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट तथ्य है आपके लिए और जो है आपकी नॉलेज के लिए भी, ठीक है। तो लेखपाल किसके अधीन होता है? तो डीएम के अधीन होता है, ठीक है। तहसील स्तर पर देखेंगे तो एसडीएम ही जो है इनका ट्रांसफ़र वगैरह करते हैं। चकबंदी का वास्तविक कार्य कौन करता है? तो चकबंदी का वास्तविक जो कार्य होता है वो चकबंदी लेखपाल करते हैं। चकबंदी प्रक्रिया राज्य सरकार की होती है। ये एक कल्याणकारी योजना है। उत्तर प्रदेश में जोत चकबंदी अधिनियम कब बना? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट तथ्य है आपके लिए। एग्जाम में अगर पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश जोकबंद जोत चकबंदी अधिनियम कब बना है, तो वर्ष उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। उत्तर प्रदेश भू राजस्व अधिनियम उन्नीस सौ एक की धारा कौन से तेईस में, तो लेखपाल, इसको भी पॉइंट में हम लोग कवर करके आए हैं। तो लेखपाल के संबंध में कौन से धारा में कहा गया है। तो भू राजस्व अधिनियम जो आपका 1901 का है उसमें धारा 23 जो है वो लेखपाल की संबंधित है। अगला पॉइंट है आपका भूमापन सर्वेक्षण। तो लेखपाल और चकबंदी लेखपाल को भूमापन सर्वेक्षण का ज्ञान होना आवश्यक है। ठीक है, ये सब ट्रेनिंग जब आपकी करवाई जाएगी तो वहाँ पर आपको सब सिखाया जाएगा। इसके लिए उनको भूमापन में प्रयोग आने वाले प्रमुख यंत्रों तथा मापन की इकाइयों का ज्ञान होना आवश्यक होता है, जिनका विवरण आप निम्न प्रकार देख सकते हैं। जरीब, अगर एग्जाम में पूछा जाता है जरीब क्या है, तो ये किसी भूभाग के सर्वेक्षण के लिए भूमापन हेतु आवश्यक प्रमुख यंत्रों में है किसका जो सर्वप्रमुख स्थान है। ठीक है, जरीब आप यहाँ देख सकते हैं जरीब, ठीक है, किस तरह है ये। इससे क्या है कि जो ज़मीन सर्वेक्षण है उसका जो है मापन किया जाता है। ठीक है, ये अपना लेखपाल इनके पास होता है अपना जो है वो जो चकबंदी मेनली होते हैं उनके पास चकबंदी वगैरह जो कराई जाती है वहाँ पर आप देखते हैं डोरी लोग लेके आ जाते हैं। ठीक है, अब यहाँ एक ले लिया, इधर कोने दूसरी कोने में खींच लिया, लगा देते हैं डोरी, समझ रहे हैं। ठीक, जरीब है ये, क्या है जरीब, किस लिए है ये, भूभाग की सर्वेक्षण के लिए भूमापन हेतु। तो एग्जाम में अगर जरीब शब्द आता है तो आप जो है किस तरह क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पर देखने को मिला है। छल्ला जरीब की कड़ियों को एक दूसरे से जोड़ने की अतिरिक्त जरीब की लंबाई को घटाने बढ़ाने में भी प्रयुक्त होता है। ठीक है, तो ये भी इम्पोर्टेंट तथ्य है। गट्ठा क्या होता है, तो गट्ठे से तात्पर्य क्या है, जरीब में इसके कुल नाप के दसवें अंश के बराबर की नाप का एक गट्ठा भी लगा होता है जो छोटी लंबाई नापने में काम आता है। तो जरीब क्या है, जरीब जो है वो बड़ी बड़ी गाटे खेत हैं उनको नापने के लिए आता है। जो गट्ठा है कि जो जरीब होता है उसकी कुल नाप के जो है वो दसवें अंश के जो है वो बराबर नाप का एक गट्ठा होता है। तो याद रखना है एक जरीब, ठीक है, अगर एग्जाम में पूछा जाता है कि जरीब, ठीक है, कितने गट्ठा के बराबर होता है, तो गट्टा बराबर क्या हो जाएगा, जरीब बाई टेन, ठीक है, यानी जरीब का एक बटे दस। इस तरह अगर घुमा के पूछा जाता है तो आपको मालूम होना चाहिए। गट्टा किसका बना होता है, तो गट्टा जो है होता है वो बांस का बना होता है। ठीक है, गट्टा लट्ठा जो भी जो बोलते हैं लट्ठा जहाँ, ठीक है।
भूमापन के लिए जरीब एक उपयुक्त यंत्र होने के कारण इसका दीर्घकाल से प्रयोग किया जा रहा है। जरीब कई प्रकार की जो है वो खेती, सॉरी, जरीब जो है वो कई प्रकार की होती हैं, लेकिन इनमें से शाहजहानी जरीब, तो ये भी इम्पोर्टेंट तथ्य है, ये भी एग्जाम में आपको देखने को मिल सकते हैं। जरीब, शाहजहानी जरीब तथा गडरी जरीब का प्रचलन सबसे अधिक रहा। ठीक है, तो सबसे अधिक जो है इन सब चीज़ों को जरीब में आप देखेंगे तो जो शाहजहानी जरीब है और गडरी जरीब, इनका सबसे अधिक जो है वो प्रचलन रहा है। चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं। तो अगर एग्ज़ाम में आता है कि शाहजहानी जरीब बराबर कितना होता है, तो आपके ऑप्शन अगर हैं सौ मीटर, एक सौ पैंसठ फीट, चालीस मीटर, ठीक है, सौ फीट, तो आपका सही जवाब क्या होगा? एक सौ पैंसठ फीट। इस तरह एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो जहाँ शाहजहानी जरीब की कुल लंबाई एक सौ पैंसठ फीट होती है। एक सौ पैंसठ फीट शाहजहानी जरीब में नौ पॉइंट नौ इंच लंबी कुल दो सौ कड़ियाँ होती हैं। इसके द्वारा किया गया भूमापन थाक वास्तु सर्वेक्षण के नाम से भी जाना जाता है। तो ये सब आपके इंपॉर्टेंट तथ्य हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला पॉइंट है आपका गंटरी जरीब। तो गंटरी जरीब की लंबाई कितनी होती है? एक सौ बत्तीस फीट, जबकि आपने देखा जो शाहजहानी जरीब है उसकी कितनी? एक सौ पैंसठ फीट। गंटरी जरीब का आविष्कार ब्रिटिश काल में एक ब्रिटिश अधिकारी गंटर ने किया था, इसलिए इसका गंटरी जरीब नाम पड़ा। इसके लिए इसका नाम गंटरी जरीब है। एक सौ बत्तीस फीट लंबी गंटरी जरीब में कितने इंच? तो सेवन पॉइंट नाइन टू इंच लंबी कुल दो सौ कड़ियाँ होती हैं। वहीं पर आपने देखा कि शाहजहानी जरीब में आपने देखा कि नौ पॉइंट नौ इंच लंबी और कुल दो सौ जो है वो कड़ियाँ होती हैं, जबकि गंटरी जरीब में कितनी कड़ियाँ? तो दो सौ कड़ियाँ। ठीक है, तो कड़ियाँ आप देख रहे हैं बराबर होती हैं, दो सौ यहाँ पर भी है, दो सौ यहाँ पर भी है, लेकिन इंच में अंतर है। वहाँ पर नाइन पॉइंट नौ है शाहजहानी में, जबकि गंटरी में देखेंगे तो सेवन पॉइंट नाइन टू है। गंटरी जरीब द्वारा जो किया गया भूमापन होता है उसको क्या कहा जाता है? कैदस्ट्रल सर्वेक्षण। ठीक है, कौन सा सर्वेक्षण? कैडस्ट्रल सर्वेक्षण कहा जाता है गंटरी जरीब द्वारा जो है वो किया गया भूमापन। अब एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये जो पैमाने दे रखे हैं, यहाँ से आपको एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। ठीक है, तो आइए देख लेते हैं उत्तर प्रदेश में भूमि नापने का पैमाना। उत्तर प्रदेश में भूमि नापने के लिए निम्नलिखित पैमाने प्रयोग किए जाते हैं। एक लाठा में, एक लाठा में कितने इंच या फीट होते हैं? तो निन्यानवे इंच या आठ फीट तीन इंच होते हैं। बीस उनवासी में एक कंचवासी, बीस कंचवासी बराबर कितना होता है? तो एक विश्वासी एक वर्ग लाठा। बीस विश्वासी या बीस वर्ग लाठा बराबर कितना होता है? तो एक बिसवा। जनरली बोलते लोग इतना बिसवा है, इतना दो बिसवा, चार बिसवा, पाँच बिसवा। तो थोड़ा इसको याद रखना है कि एक बिसवा बराबर बीस विश्वासी या बीस वर्ग लाठा होता है। बीस बिसवा बराबर एक बीघा या तीस, ठीक है, तीस पच्चीस यानी तीन हज़ार पच्चीस वर्ग गज या एक बीघा बराबर जो है होता है कितना? बीस बिसवा। तो बोलते हैं लोग कच्चा पक्का भी बोलते हैं, ठीक है। तो बीस बिसवा बराबर कितना? एक बीघा होता है या तीन हज़ार पच्चीस वर्ग गज। एक गज इलाही बराबर कितना है? तो तैंतीस इंच होता है। छाछठ गज इलाही बराबर पचपन गज इलाही। अब जैसे एक बीघा बिसवा दे रखा है, इनको जरूर आप याद रखना, जनरली लोग बोलते भी हैं। तो एक बीघा बराबर कितना है? पचपन इंटू पचपन यानी पचपन स्क्वायर जो है वो गज, ठीक है। आठ बीघा बराबर पाँच एकड़ होता है। आठ बीघा बराबर पाँच एकड़, ठीक है। तो four eight four zero into five, तो आठ बीघा बराबर जो है पाँच एकड़ के होता है, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये पैमाने कम से कम आप ज़रूर याद रखना, बिसवा, लाठा और जो है आपका बीघा, ठीक है। महत्वपूर्ण मापक इकाइयाँ हैं। एक मिलीमीटर बराबर कितना इंच होता है, एक सेंटी बराबर दस मिलीलीटर कितने इंच, ये ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं दोस्तों। अब यहाँ पर जो एग्ज़ाम की पॉइंट ऑफ व्यू से आपको इम्पोर्टेंट याद रखना है वो है एक एकड़, ठीक है। एक एकड़ बराबर कितना गज होता है? तो फोर एट फोर जीरो वर्ग गज होता है। एक एकड़ में कितने हेक्टेयर होते भूमि है? तो point four zero four six seven hectare जो है होता है। सौ हेक्टेयर बराबर एक वर्ग किलोमीटर होता है। कितना? सौ हेक्टेयर बराबर एक वर्ग किलोमीटर होता है। आठ फरलांग बराबर एक मील, एक मील बराबर one point six zero nine kilometre. एक एकड़ बराबर दस वर्ग गज जरीब गंटर्स में, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट है। एक हेक्टेयर में सौ एयर होते हैं, तो जनरली सब लोग जानते हैं, ठीक है। तो ये इम्पोर्टेंट तथ्य रहे दोस्तों।
अगला जो पॉइंट है आपका वह उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग से संबंधित है। तो उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग में राजस्व सचिव शाखा के तहत पांच विभागाध्यक्ष कार्य करते हैं। तो राजस्व विभाग में सबसे ऊपर देखेंगे कि राजस्व परिषद, फिर चकबंदी आयुक्त, चकबंदी आयुक्त, रायुक्त आयुक्त निदेशक भूमि अध्याप्ति उत्तर प्रदेश, प्रमुख संपादक जिला गजेटियर। सभी विभागों का मुख्यालय जो है वो कहाँ पर है? तो लखनऊ में है। ठीक है। राजस्व परिषद की अगर बात की जाए तो राजस्व परिषद में संबंध में आइए तथ्यों को देखते हैं। तो उत्तर प्रदेश में राजस्व परिषद की स्थापना कब हुई है? तो ये भी इम्पोर्टेंट तथ्य है, वर्ष अठारह सौ इकतीस ईस्वी में इलाहाबाद में तत्समय विद्यमान एवं प्रचलित पूर्व व्यवस्थाओं को समाप्त करके की गई थी। तब से यह परिषद शासन में महत्वपूर्ण इकाई के रूप में क्रियाशील है। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको क्या याद रखना है कि राजस्व परिषद की स्थापना उत्तर प्रदेश में वर्ष अठारह सौ इकतीस में की गई थी। सन उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में परिषद को नायब तहसीलदारों, तहसीलदारों की नियुक्ति तथा स्थानांतरण करने तथा जिलाधिकारियों, मंडलायुक्तों के कार्य पर नियंत्रण के अधिकार प्रदान किए गए। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद न्यायिक तथा प्रशासनिक व्यवस्था को अलग कर दिया गया। न्यायिक कार्यों का मुख्यालय इलाहाबाद तथा प्रशासनिक कार्यों का मुख्यालय लखनऊ रखा गया। इंपॉर्टेंट तथ्य है। न्यायिक कार्य के सदस्य न्यायिक तथा प्रशासनिक कार्य के लिए आईसीएस संवर्ग के वरिष्ठ एवं कनिष्ठ सदस्य नियुक्त किए गए। सन उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के उन्नीस सौ पचपन छप्पन तक भूमि व्यवस्था आयुक्त का पद सृजित था, जिसे समाप्त करके वर्ष अठारह सौ छप्पन सत्तावन में प्रशासनिक सदस्य के रूप में सदस्य तथा यानी जो कर का सदस्य और सदस्य जो भूमि व्यवस्था की नियुक्ति परिषद जो है वो मुख्यालय में की गई। ठीक है, तो याद रखना है कि जो भूमि व्यवस्था आयुक्त का जो पद था उसका जो समाप्त किया गया कब, तो वर्ष उन्नीस सौ छप्पन और सत्तावन में जो है इसको समाप्त कर दिया गया था। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट है आपका कि वर्तमान समय में राजस्व परिषद द्वारा भूमि सुधार कार्यक्रमों के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों के द्वारा भूमिहीन, आवासीय, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के व्यक्तियों को कृषक भूमि तथा आवास स्थलों का आवंटन तथा पट्टाधारकों की भूमि पर दबंग व्यक्तियों द्वारा किए गए अवैध कब्जे को हटाकर वास्तविक पट्टाधारकों को, को कब्जा दिलाने आदि की कार्यवाही त्वरित गति से चलाई जा रही है। राजस्व विभाग द्वारा किए जाने वाले कार्यकलाप तथा कार्यकलाप कौन से हैं राजस्व विभाग द्वारा किए जाने वाले? तो भूमि सुधार कार्य, राजकीय देयों की वसूली, राजस्व वादों की स्थिति, सर्वेक्षण एवं अभिलेख प्रक्रिया की प्रगति। तो इंपॉर्टेंट तथ्य याद रखना है कि इनके कार्यकलाप क्या होते हैं। राजस्व भवनों का निर्माण, भू अभिलेखों की कंप्यूटरीकरण योजना एवं प्रशासन के सुदृढ़ीकरण संबंधी कार्य तथा तहसील दिवस से संबंधित कार्य जो है वो संपन्न कराए जा रहे हैं। चलिए अगला पॉइंट है आपका राजस्व परिषद का संगठन से संबंधित, ठीक है। तो राजस्व परिषद में एक अध्यक्ष, याद रखना इंपॉर्टेंट तथ्य है कि राजस्व परिषद में एक अध्यक्ष, दो प्रशासनिक सदस्य तथा सात न्यायिक सदस्य होते हैं। इस परिषद के अंतर्गत मंडलायुक्त, जिलाधिकारी तथा समस्त राजस्व प्राधिकारी आते हैं। मंडलायुक्त के सहायतार्थ अपर मंडलायुक्त तथा जिलाधिकारी के सहायतार्थ अपर जिलाधिकारी, ठीक है। तो जो मंडलायुक्त के असिस्टेंट के तौर पर आप कह सकते हैं कि अपर मंडलायुक्त होते हैं, जिलाधिकारी के जो नीचे हैं वो अपर जिलाधिकारी होते हैं, उप जिलाधिकारी फिर आते हैं, फिर तहसीलदार होते हैं, फिर नायब तहसीलदार, फिर राजस्व निरीक्षक और लेखपाल आते हैं। तो हायरार्की आप समझ रहे हैं, यानी कमिश्नर हो जाते हैं, फिर डीएम हो जाते हैं, डीएम के नीचे एडीएम होते हैं, फिर एसडीएम होते हैं, फिर तहसीलदार हैं, फिर एनटी यानी नायब तहसीलदार, फिर राजस्व निरीक्षक और राजस्व निरीक्षक के नीचे जो होते हैं वह लेखपाल आते हैं, ठीक है। तो ये हायरार्की है, चलिए ज़रूर याद रखना हायरार्की को। बाकी इन्होंने एक जो है अपना माइंड मैपिंग के तौर पर इन्होंने बताया है क्या क्या है। तो राजस्व परिषद की संरचना, कंपोजिशन, ठीक है। अध्यक्ष में दो प्रशासनिक यानी मुख्यालय जिसका इलाहाबाद है, दो प्रशासनिक सदस्य, सात न्यायिक सदस्य जिसका मुख्यालय जो है वह जो है लखनऊ में है। तो इसमें मंडलायुक्त, मंडलायुक्त नीचे जो है अपर होते हैं, फिर जिलाधिकारी, फिर एडीएम, उप जिलाधिकारी, तहसीलदार, तहसीलदार के नीचे नायब तहसीलदार, फिर राजस्व निरीक्षक, फिर लेखपाल आते हैं। देख रहे हैं सबसे नीचे, ठीक है। तो इसी की तैयारी आप कर रहे हैं। अगला पॉइंट है राजस्व विभाग द्वारा किए जाने वाले मुख्य क्रियाकलाप। उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 में, तो याद रखना उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता कब की है? 2006 में। में कृषि योग्य भूमि पट्टे पर आवंटित करने के लिए संघ के सशस्त्र बल में सक्रिय सेवा में रहते हुए जिनकी सक्रिय सेवा में रहते हुए जिनकी मृत्यु हुई हो, ऐसे व्यक्ति के परिवारजन को प्रथम वरीयता एवं संघ के सशस्त्र बल में सक्रिय सेवा में रहते हुए पूर्णतः विकलांग व्यक्ति को द्वितीय वरीयता प्रदान की गई है।
ठीक है, तो आप समझ रहे हैं कि जब उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 में जो कृषि योग्य, जैसे कि जब तो नहीं गांव में जो भाई पट्टा मिल रहा है उनको पट्टा मिला, नहीं भूमि का आवंटन, छोटी छोटी भूमि जो है वो मिलती है जहाँ पर आबादी वगैरह छुट्टी रहती है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें रहती हैं, उनका पट्टा मिलता है, उनको थोड़ा ज़मीन दी जाती है। तो वहीं पर ये बताया जा रहा है कि कृषि योग्य भूमि पट्टे पर जो आवंटित करने के लिए संघ के सशस्त्र बल में सक्रिय सेवा में रहते हुए जिनकी मृत्यु हो जाती है, अगर उनको पट्टा दिया जाए तो उनकी प्रथम वरीयता दी जाएगी। तो ऐसे व्यक्ति के परिवारजनों को जो है वो पहली वरीयता दी जाती है। एवं संघ सशस्त्र बल में सक्रिय सेवा में रहते हुए अगर पूर्णतः कोई विकलांग व्यक्ति है तो उसको दूसरे स्थान पर वरीयता दी जाती है। पट्टा अगर दिया जा रहा है तो सबसे पहले वरीयता जो दी जाएगी, यानी सबसे पहले किसको पट्टा मिलना चाहिए, वो बताया जा रहा है कि सशस्त्र बल में सक्रिय सेवा में रहते हुए जिनकी मृत्यु हो गई हो। वहीं पर जो एस सी एस टी को जो दिया जाता है पट्टा या ओ बी सी वर्गों को, तो यहाँ पर बताया गया है कि अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ों वर्गों के सदस्यों तथा गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाली सामान्य श्रेणी के यानी ई डब्ल्यू एस वाले व्यक्तियों एवं ग्रामीण कारीगरों के परिवारों को जिनके पास पर्याप्त आवास उपलब्ध नहीं है, उनको किसके अंतर्गत आवास स्थल उपलब्ध कराए जाने का प्रावधान किया गया है। तो यह धारा चौंसठ है, याद रखना है। उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता कब की है? 2006 की। इसका जो सेक्शन नंबर 64 है, धारा चौंसठ, इसके अंतर्गत जो है पट्टे की जो है व्यवस्था की गई है। ठीक है, आवास स्थल उपलब्ध कराए जाने का जो प्रावधान है, ठीक है, आवास स्थल, ठीक है, पहले में तो पट्टा आपने देखा, यहाँ पर आवास स्थल की बात की जा रही जो S C S T O B C I W S के कैटेगरी के आते हैं, ठीक है, और जिनके पास आवास उपलब्ध नहीं है, अगर उनको उपलब्ध कराया जा रहा है तो किस धारा के अंतर्गत आता है? धारा चौंसठ है। ठीक है, चलो अगला पॉइंट है आपका तहसील दिवस। तो जन समस्याओं के निस्तारण, प्रमाण पत्र, चेकों एवं अन्य सुविधाओं के वितरण केंद्र के रूप में प्रत्येक तहसील में प्रत्येक माह के, अब देखिए यहाँ पर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए इम्पोर्टेंट क्या हो सकता है कि जो तहसील दिवस होता है वो कब होता है, तो याद होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि प्रत्येक माह के प्रथम एवं तृतीय मंगलवार को सभी जनपदों के सभी तहसील में जो है वो होता है। ठीक है, जिसमें कि जिले के जो है वो अधिकारी जो है वो मौजूद होते हैं एक ही स्थान पर, एक ही तहसील में। ठीक है, तो ये इम्पोर्टेंट तथ्य है, बस इतना ही पूछा जाएगा तहसील दिवस से संबंधित कि कब होता है, तो हर महीने के प्रथम और तीसरे मंगलवार को। ठीक है, खतौनी का कंप्यूटरीकरण। उत्तर प्रदेश के समस्त कृषकों को लाभान्वित करने के उद्देश्य से भारत सरकार की शत प्रतिशत वित्त पोषित योजना के अंतर्गत प्रदेश की तहसीलों की चकबंदी से बाहर कितना गांव है, तो ये जो गांव है दोस्तों वो है निन्यानवे हज़ार नौ सौ उनचास गाँव की खतौनी की अभिलेखों को कंप्यूटरीकृत कर लिया गया है। तो ये 2021 की बुक है, अपडेटेड डाटा है, याद रखा है निन्यानवे हज़ार नौ सौ उनचास गाँव की खतौनियों को। अगर पूछ लिया जाता है, इतना फैक्ट पूछे अगर जाते हैं तो आपको थोड़ा मालूम होना चाहिए। अब किसानों को तहसील से कंप्यूटरीकृत खतौनी के उद्धरण की प्रतिलिपि मात्र पंद्रह रुपये शुल्क देकर उपलब्ध कराई जा सकती है। पहले क्या होता था कि अब तो तहसील से क्या आप समझ लीजिए कि जो खतौनी है वह आप किसी सीएससी जो कॉमन सर्विस सेंटर यानी जो जन सुविधा केंद्र है वहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मात्र पंद्रह रुपये का शुल्क दो और अपना जो है खसरा खतौनी जो निकलवाना आप निकलवा सकते हैं। किसानों के हित में कंप्यूटरीकृत खतौनी को इंटरनेट पर भी उपलब्ध करा दिया गया है, ठीक है। तो आप भूलेख की वेबसाइट पर उत्तर प्रदेश की जाएंगे तो वहाँ से ये सब चीज़ें मिल जाती है। अपना गाटा संख्या वगैरह आप डालिए तो आपकी खतौनी वगैरह निकल आती है, कितनी है क्या नहीं, ठीक है। तो दोस्तों पहला चैप्टर रहा आज की इस वीडियो से, ठीक है। तो जिसमें कि हम लोगों ने महत्वपूर्ण फैक्ट को देखे, तो काफ़ी अच्छी बुक है, वन लाइनर के फॉर्म में जो है अच्छी चीज़ों को यहाँ पर कवर किया गया है जो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है, लेक्चर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.